लखनऊ में उपाध्यक्ष ने गोल्फ सिटी का किया निरीक्षण, G20 सम्मेलन को लेकर तैयारियों का लिया जायजा। फर्रुखाबाद में दीपोत्सव के साथ मेला रामनगरिया का भव्य शुभारंभ, संत समाज ने किया मेले का बहिष्कार। सहारनपुर में शाकुंभरी देवी की जयंती पर मेले का आयोजन, आयोजन में भक्तों की उमड़ी भारी भीड़। औरैया में घने कोहरे के साथ तापमान में आई गिरावट, अलाव का सहारा लेते दिखे लोग। कन्नौज में गुरुजी ने नाबालिग छात्रा को लिखा लव लेटर, पीड़ित छात्रा ने कराया केस दर्ज। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है uttarpradesh की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर। खबर लखनऊ से है, जहां विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष डॉक्टर इंद्रमणि त्रिपाठी ने सुशांत गोल्फ सिटी के विभिन्न क्षेत्रों का निरीक्षण किया। बता दें कि यह निरीक्षण आगामी G20 सम्मेलन के दृष्टिगत शहर में कराए जाने वाले सौंदर्यीकरण के कार्यों की थीम और डिजाइन निर्धारित करने के लिए किया जा रहा है। साथ ही डॉक्टर इंद्रमणि त्रिपाठी ने शहीद पथ से होटल को जाने वाले मार्ग का निरीक्षण करते हुए सभी चौराहों को व्यवस्थित कराते हुए लाइटों को ठीक कराने के भी निर्देश दिए हैं। साथ ही निर्देश दिए कि पूरे मार्ग पर डिवाइडर के नए सिरे से पेंटिंग कराई जाए और आकर्षक फूलदार गमले लगाए जाए। जहां जहां भी सड़क क्षतिग्रस्त है उसे जल्द से जल्द ठीक कराया जाए। बसपा नेता और पूर्व मंत्री yakubqureshi को मेरठ पुलिस ने दिल्ली से गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने yakubqureshi के साथ उनके बेटे इमरान कुरैशी को भी गिरफ्तार किया। मेरठ पुलिस को पिछले काफी समय से उनकी तलाशी थी। पुलिस ने दोनों को अवैध तरीके से मीट पैकिंग के मामले में गिरफ्तार किया है, जिसके बाद आज दोनों को मेरठ के स्पेशल गैंगस्टर कोर्ट में पेश किया जाएगा, जहां अदालत ने उन्हें 60 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। खबर के मुताबिक मेरठ पुलिस ने yakubqureshi और उनके बेटे इमरान कुरैशी को दिल्ली से गिरफ्तार किया। इन्होंने दिल्ली के चांदनी महल इलाके में एक फ्लैट किराए पर ले रखा था, जिसमें वो छुपकर रह रहे थे। पुलिस को इनकी 10 महीनों से तलाश थी। गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने दोनों को मेरठ लाई और फिर शनिवार को उन्हें गैंगस्टर कोर्ट में पेश किया गया। पुलिस ने इनके ऊपर 50-50 हजार के इनाम की घोषणा भी कर रखी थी। पुलिस अब इनकी 26 जगहों पर 85 करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क करने की तैयारी कर रही है।
दिल्ली के आयकर विभाग में तैनात अधिकारी से गाजियाबाद में धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। बता दें कि घर का निर्माण करने के नाम पर एक ठेकेदार ने 42 लाख रुपए और काम अधूरा छोड़कर फरार हो गया, जिसके बाद आयकर अधिकारी ने दो लोगों के खिलाफ थाना कौशाम्बी में केस दर्ज कर लिया है। पीड़ित ने बताया कि वैशाली में उनका एक प्लॉट है जिस पर निर्माण होना था। उन्होंने इसका जिक्र अपनी ही सोसाइटी के रेजिडेंस के एक युवक ने किया था, जिसने कंस्ट्रक्शन ठेकेदार की पीड़ित से मुलाकात कराई। तो वहीं अब कंस्ट्रक्शन ठेकेदार समेत दो लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है। भारत सरकार की महत्वाकांक्षी योजना स्वच्छ भारत मिशन को कुछ लाभार्थी खुद ही इस योजना को ग्रहण लगा रहे हैं। ताजा मामला हरदोई के अहिहोरी विकासखंड के कराही ग्राम के मजरा दाऊदपुर का है, जहां करीब 3 दर्जन लाभार्थियों को स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत शौचालय मुहैया करवाए गए थे। एडीओ पंचायत की ओर से दी गई जानकारी में बताया गया कि शौचालय का पैसा सीधे लाभार्थियों के खाते में भेजा गया था। तो वहीं अब निवासी राजभवन द्वारा ये बताया गया कि शिकायत में कहा गया कि गांव में अधिकतर लाभार्थियों ने शौचालय का पैसा ले लिया है, लेकिन शौचालय बनवाए ही नहीं गए, जबकि पुराने और दूसरे शौचालय की फोटोज अपलोड कर दी गई। तो वहीं पूरे मामले की जांच की जा रही है।
जो वित्तीय वर्ष 22-23 में लिस्ट जारी हुई है वो निर्माण हुआ है, लेकिन धरातल पर कुछ भी नहीं है। यही हमारा कहना है। और अगर ये धरातल पे है तो जो LGG code होता है उसको हाईलाइट करके दिखाया जाए, तभी हम ये जांच मान्य करेंगे, अन्यथा मैं इसको सिरे से खारिज करता हूँ।
इस ग्राम पंचायत में अभी जो है 36 शौचालय जो है आवंटित हुए थे और अभी हम जांच कर रहे हैं। शिकायत प्राप्त हुई है, शिकायत के क्रम में जांच की जा रही है और पूरी जांच करने के बाद ही कुछ निष्कर्ष पर पहुंचेंगे।
सहारनपुर में माता शाकुंभरी देवी की जयंती पर मेले का आयोजन हुआ। बता दें कि सबसे ज्यादा माने जाने वाले माता शाकुंभरी देवी मंदिर का सहारनपुर में स्थित है। तो वहीं शाकुंभरी देवी मंदिर पर भक्त की भारी भीड़ मां के दर्शन करने आए। शाकुंभरी देवी मंदिर सहारनपुर को शक्तिपीठ कहा जाता है। इसके अलावा दो मंदिर हैं जो शाकुंभरी माता सराय पीठ और शाकुंभरी माता सांभर पीठ हैं।
देवी का प्राकट उत्सव है आज। आज माँ प्रकट हुई थी, पौष पूर्णिमा को माता का प्रादुर्भाव प्रकट हुई थी माँ। तो आज माँ की इस पावन जन्मोत्सव के पर्व पर यहाँ शंकराचार्य आश्रम में सतचंडी महायज्ञ और 56 भोग 36 व्यंजन माँ को आज अर्पण किए गए। माँ भगवती शाकंभरी देवी ये शक्ति स्वरूपिणी माँ हैं और कलयुग की अष्टराष्ट्रीय देवी भी हैं। जब हमारे पृथ्वी पर दैत्यों का अत्याचार।
फर्रुखाबाद में पांचाल घाट गंगा तट पर लगे मेला में श्री रामनगरिया का शुभारंभ हो गया, जिसमें हवन पूजन और दीपदान का भी आयोजन किया गया। तो वहीं दीपदान में बड़ी संख्या में दीपों से गंगा के घाट का श्रृंगार किया गया था, जिसके बाद गंगा घाट पर दीपावली सा माहौल नजर आया। दूसरी तरफ जूना अखाड़ा के संतों ने जिला प्रशासन पर मनमानी का आरोप लगाते हुए आयोजित मेला श्री राम नगरिया के उद्घाटन कार्यक्रम का बहिष्कार कर दिया और अपने अखाड़े के सामने बने गेट का फीता काटकर मेले का शुभारंभ कर दिया।
इसलिए काटा है क्योंकि प्रशासन की अब हमारी ज़रूरत ही कहाँ है, क्योंकि जूना अखाड़ा के संत ही कहाँ हैं। यहाँ तो बस पैंट शर्ट वाले ही संत हैं, उन्हीं की व्यवस्था वो करते हैं। अखाड़े की क्या व्यवस्था करते हैं, अखाड़े से न मतलब रखते हैं। अभी हमने देखा है कल आए थे जिलाधिकारी महोदय, उन्होंने बच्चा स्वामी यहाँ तक गए थे, वहाँ से आलू खा के तुरंत चले गए, मेला का राउंड लेके वो आए। उन्होंने पूछा आज 15 दिन हो गए जूना अखाड़े के लिए यहाँ।
आपने प्रशासन के उद्घाटन का बहिष्कार किया है क्या?
इसलिए प्रशासन के उद्घाटन का बहिष्कार किया, मैंने अपना उद्घाटन स्वयं किया है।
बोल संत समाज की। कितने लोग लगभग साधु संत उपस्थित रहे आपके साथ?
100-150।
जो भी भक्तजन हैं जो माँ गंगा में विश्वास रखते हैं, जो भागीरथी के तट पर निवास करते हैं और अन्य जनपदों से भी यहाँ हमेशा से लोग आते रहे हैं, उसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए प्रशासन ने और यहाँ के जो रामनगरिया मेला कमेटी है उन लोगों ने भरसक प्रयास किया है, पूरा प्रयास किया है। यहाँ पे जितने भी कल्पवासी हैं, हमारे आदरणीय साधु संत हैं।
उद्घाटन हुआ है। इस अवसर पर पहले तो हम सभी को बहुत बहुत बधाई देते हैं। ये 1966 से शुरू हुआ है। इसमें करीब 20 जनपद आसपास के वहाँ के लोग श्रद्धालु के रूप में।
औरैया में घने कोहरे के साथ तापमान में गिरावट आई है। जनपद में लोग जहां घरों से नहीं निकल रहे हैं, तो वहीं रास्ते में जा रहे छात्र अलाव का सहारा लेते दिख रहे हैं और व्यापारी भी अपने प्रतिष्ठान सर्दी की वजह से समय से नहीं खोल पा रहे हैं। साथ ही कुछ प्रतिष्ठान जो खुले हैं उनसे ग्राहक नदारद दिखते रहे। तो वहीं सर्दी के चलते अलाव के साथ जिला प्रशासन ने रैन बसेरों में लोगों को ठहरने का पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
यहाँ रैन बसेरे में आपकी ड्यूटी लगी हुई है। आज रात में यहाँ पर कितने लोग रैन बसेरे में ठहरे हुए थे?
9 लोग थे साहब।
उनको सारी व्यवस्थाएं जो है मुहैया कराई गई हैं।
हाँ हाँ हाँ, सब व्यवस्था है साहब।
सभी लोग जो है जितने ठहरे हुए थे वो क्या संतुष्ट रहे?
हाँ, सब बढ़िया रही।
अमरोहा के डिडौली कोतवाली क्षेत्र में लिफ्ट के बहाने कार में बैठी दो लड़कियों ने दो बाइक सवार साथियों के साथ मिलकर कार सवार युवकों को लूट लिया और कार सवार युवकों के साथ मारपीट भी की। बता दें कि मामले की जानकारी मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और पूरे मामले में वैधानिक कार्रवाई शुरू कर दी है। कन्नौज के एक प्राइमरी विद्यालय के गुरुजी नाबालिग छात्र से दिल लगा बैठे, तो वहीं सन की गुरुजी ने छात्रा को लव लेटर भी लिख दिया, जिसके बाद जब छात्रा ने इसकी शिकायत अपने परिजनों को बताई तो गुरुजी उनसे भी भिड़ गए। वहीं अब पीड़िता के पिता ने कोतवाली में तहरीर देकर न्याय की गुहार लगाई है।
मास्टर
उनको लेटर दिया कि लो, तो उसने दिखाया हमको आकर, तो हमने उससे कहा, फ़ोन किया, तो मैंने क्या दिया तो क्या करोगे मेरा, गाली गलौज करने लगा। फिर उसकी मैडम बोली हाँ जो कुछ करना कर लो जाकर। तो हमने यहाँ आओ गलती किया बताओ, उसकी लड़की पढ़ाते हो तुम, कहना हम कुछ नहीं जानते, हमें कुछ करना नहीं है, हम कुछ करना नहीं, तो फिर हम थाने जा रहा हूँ, फिर जहाँ जाए तुम जहाँ जाइए।
संभल में कलयुगी पिता ने अपने 6 साल के मासूम बच्चे की बेरहमी से हत्या कर दी और शव को खेत में फेंक दिया। हैवान पिता ने पत्नी के चरित्र पर उंगली उठाते हुए इस जघन्य वारदात को अंजाम दिया है। वहीं पुलिस ने कातिल पिता को गिरफ्तार कर लिया है और पूरी घटना का खुलासा किया। साथ ही पुलिस ने आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।
सूचना प्राप्त हुई कि एक बच्चा जिसकी उम्र लगभग 6 वर्ष है, इसका नाम टिल्लू उर्फ रजत है, ये अपने घर के बाहर खेलते समय गायब हो गया है। पुलिस के द्वारा धारा 364 के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत किया गया तथा बच्चे की खोजबीन का प्रयास किया गया। गांव में ही प्राप्त सीसीटीवी की फुटेज के आधार पर आज इस घटना में बच्चे के शव को गांव के पास में एक ईख के खेत से बरामद किया गया है। बच्चे के पिता जिसका नाम धर्मेश है उसको गिरफ्तार किया गया है। पूछताछ में तथा सीसीटीवी के आधार पर यह जानकारी हुई कि बच्चे के पिता को अपनी पत्नी से।
गला दबा के। तो किस कारण किया था आपने?
मेरी बीवी दूसरे से लगी हुई है इसलिए क्या
हैं? तो बीबी दूसरी लगी हुई है तो आप मर्डर कर दोगे बेटे बेटे का? आप पुलिस में शिकायत करी है आपने इस मामले को लेकर?
मैं क्या करता था, ये खुद कर दी
हाँ। तो आपने तो फिर पुलिस को सूचना कैसे दी कि मेरा बच्चा गायब हो गया है? आपने पुलिस को गुमराह भी किया था।
किया था।
हाँ, तो क्या क्या बताया था कि मेरा बच्चा गायब हो गया है? उसके बाद में पुलिस ने फिर जांच करी तो फिर आज पता कैसे चला?
जांच करी थी सर, ढूंढने के लिए गए थे उधर तब पता पड़ी थी।
हाँ हाँ, फिर तो आपने कब क्या दिन पहले मारा था बच्चा अपना?
परसों की बात है,
परसों बच्चा मार दिया था। तो फिर कहाँ दबकाया था बच्चा ले आके वहाँ?
बच्चे वहीं पे था।
औरैया में अज्ञात कारणों के चलते झोपड़ी में आग लग गई और झोपड़ी में रखा सामान जलकर राख हो गया। वहीं झोपड़ी में बंधे दो मवेशियों में से एक की मौत हो गई और दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया। ग्रामीणों ने बताया कि पीड़ित परिवार बहुत गरीब है। साथ ही ग्रामीणों ने प्रशासन से पीड़ित परिवार को मुआवजा दिए जाने की मांग की है। तो वहीं आग लगने का कारण पता नहीं चल सका है। मौके पर पहुंची पुलिस ने तहरीर के आधार पर कार्रवाई का आश्वासन दिया है।
आग लगी साहब, भैंस ख़त्म हो गई है।
कहाँ आग लगी थी?
पीछे झोपड़ी।
झोपड़ी में थी। आप कहाँ थे?
मैं घर पर थी।
कितनी भैंसें थी?
दो थी।
दो। एक खत्म हो गई तुरंत।
हाँ, एक तो ख़त्म हो गई।
है।
अरे ये घर पे मतलब पास में ही है इनका घर, और झोपड़ी में भैंसें बंधी हुई थी और पता नहीं है कैसे आग लग गई और आग में इनकी दोनों भैंसें जल गई। लगभग लगभग 80-90 हज़ार की एक भैंस थी। बाज़ार में ये मेले में लेकर के भी गए तो वहाँ, क्योंकि ये बिटिया की शादी करना चाहते थे और सामान भी गृहस्थी का रखा हुआ था, सारा जल के राख हो गया और दोनों भैंसें मर गईं।
कितने टाइम की घटना है ये?
ये लगभग 9:30 9:45 के आसपास की घटना है।
अलीगढ़ में जहां एक ओर स्वास्थ्य केंद्रों में हाईटेक होने की बात कही जा रही है, वहीं करोड़ों रुपए की लागत से बनी स्वास्थ्य केंद्र की बिल्डिंगों में महज भगवा पर्दे दिखाकर मरीजों का इलाज किया जाता है। स्वास्थ्य केंद्रों में हाईटेक के नाम पर कोई मशीन मौजूद नहीं है, जबकि सीएचसी कई गांव का उपचार करने का दावा करता है, लेकिन जमीनी हकीकत देखी जाए तो सीएचसी में महज जुकाम बुखार की दवा ही वितरित की जाती है। बता दें कि पूरा मामला जिला अलीगढ़ के तहसील इगलास के गांव बेसवा में स्थित सीएचसी बेसवा का है।
हमने नहीं लगाए, हमारे ठेकेदार ने जो लगाया है, हमारे अधीक्षक ने जो लगवाया है वो लगाए हुए हैं।
तो क्या इसका पैसा अलग से आया था?
कुछ नहीं, हम अधीक्षक हैं, उन्होंने लगवाए, उन्होंने भेजा था। पैसा का तो जो बजट आया होगा वहीं आया होगा।
कितने दिन पहले लगाए गए हैं ये पर्दे?
कितने करीब एक महीने के करीब पहले लगाए।
यहाँ पे ऐसी खास नहीं है ज़्यादा, ना एक्सरा मशीन है ना अल्ट्रासाउंड है।
क्या यहाँ पे एक्सरे
अब भी मैं आ रही हूँ तो अल्ट्रासाउंड इलाज करवा के आई हूँ।
या आप कब कब आई हैं, कब कब आपका काम नहीं हुआ है?
मैं अभी आई थी, पिछले संडे को आई थी, नहीं हुआ है।
एक्सरे नहीं होता यहाँ पर, ना अल्ट्रासाउंड होता है।
नहीं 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 नहीं
क्या दवा मिलती है टाइम पर?
हाँ, दवा तो मिलती है।
नहीं, दवा तो मिलती है।
एक्सरे की होनी चाहिए, अल्ट्रासाउंड की होनी चाहिए।
अब तक नहीं थी यहाँ पे, अब हैं।
अब तक नहीं थी, अभी भी नहीं सुविधा मिल रही है कस्टमर को।
कहाँ के रहने वाले हैं आप?
कलीजरी के पास कलुआ वाला।
अभी के लिए uttarpradesh की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।